डिल्ली के हर जिले में होगा एक सााइबर पुलिस टेशन आज से दिल्ली के हर जिले में साइबर पुलिस टेशन लॉझ कर दिया गया है। इस वक्त हम नहई दिल्य डिस्टिक में मौझूद हैं, मंदिर मार्क थाने में औरriers, मंदिर नहीं दिल्य में ही सब्हक्रा प्लीस टेशन बनाया गया है, डिसेबी नहीं दिल्य इपक का 18 सब्हक्त हमारे साथ मौझूद है, लेकिन देखा गया कि over a period of time जो cyber crime का incidence है जो cases है वो काफी बढ़ रहे हैं तो ऐसे में एक dedicated way में इस ये जो menace है cyber crime का इसको deal करने के लिए एक institutional mechanism की आउशक्ता थी तो इसी दिशा में एक शुरुआत है इसमें जो वर्दी कमिशनर पुलिस है उन्होंने ये initiative लिया और उसके बाद हर डिस्टिक में एक-एक cyber crime police station जो है notify हुआ तो इसी दिशा में आज मंदिर मार्ग police station में हमने cyber crime police station को आज से operationalize कर दिया है हमारे inspector special staff है inspector राम निवास ये अभी look after charge के में इसका SHO का charge देखेंगे बाकि regular जो SHO जो है उनका deployment उनका posting वो जल्दी ही हो जाएगा लगातार cyber crime के मामले सामने आते हैं तो आपकी डिस्टिक में किस तरीके के मामले सामने हैं और कैसे कैसे आपने उनको work out किया है अलग अलग किसम के जो इनकी जो cyber criminals हैं इनकी modus operandi है वो हर दिन evolve होती रहती है नईनी चीजें करते रहते हैं जैसे पुराने वाली जो modus operandi है उस पे लोग उसके लिए उससे alert हो जाते हैं तो फिर ये नया कुछ ले आते हैं तो जो देखा जा रहा है OTP related frauds काफी जादा रहे हैं उसके अलावा फिर जो any desk की जो application install कराके जो mobile phone है उसका remote control ले लिया जाता है वो एक तरीका है और एक जो QR code को scan करके और फिर account से पैसा debit कर लिया जाता है ये एक तरीका है अभी sex torsion के भी cases कुछ register हुए हैं और हमने दो ऐसे case workout भी किये हैं जिसमें हर्याना राजस्तान बॉर्डर से हमने लोगों को arrest किया था और जो latest modus operandi जो जिसका crime देखने को मिला है वो है WhatsApp hacking इसमें accused जो है वो जो इंडिविज्वल्स हैं उनको एक mobile पे लिंक भेजते हैं और उनका code लेकर और किसी ने किसी बहाने से और उनका WhatsApp हैक कर लेते हैं उसके बाद जो इंडिविज्वल्स हैं उनके friends को और जो contacts हैं उनक तो message भेजते हैं कि आप इस number पर इस particular account में हमें पैसा transfer कर दीजिए क्योंकि मेरी तबियत खराब है या इस तरह का कुछ वो बहाना बनाते हैं और फिर लोगों को लगता है कि मेरा जो friend है वो बिमार है hospitalized है तो इसलिए वो पैसा भी transfer कर देते हैं और इसमें इस WhatsApp hacking का एक case हमन ने एक Nigerian national को arrest किया था Bangalore से तो यह बात देखने को आई कि बहुत सारे लोगों को यह भी नहीं पता था कि उनके साथ cheating हो चुकी है उनको लगा कि उन्होंने genuine transfer किया है genuine account में transfer किया है और account के अंदर यह लोग जो कुछ accounts हैं जो गरीब लोगों के account हैं उनको कुछ पैसा पे अब जैसे cyber police station खुल गया था अगर किसी आम आदमी को cyber crime की complaint करानी होगी तो वो थाने जाएगा या सीधा यहीं पर आना होगा उसको देखिए cyber crime police station है यह इसको इसकी jurisdiction डिफाइन की गी है पूरा district है तो पूरे district में कोई भी cyber crime है directly it can be reported in the cyber crime police station जनता को क्या appeal करना चाहेंगे क्या बताना चाहेंगे कि वो किस तरीके से fraud से बच सकते हैं देखिए basic cyber hygiene है उसका practice करना चाहिए इसमें बहुत सारे डेली police का जो portal है उस पर भी जो basic guidelines है cyber security, cyber safety की वो वहाँ पर मौझूद है आप उनको देखें और डेली police बहुत सारे awareness program भी क पसेंगे और आप अपने आपको अपने पैसे को सुरक्षित रख पाएंगे उनको यहीं पर solve किया जाएगा तो अब दिल्ली की 15 डिस्टिक के अंदर जो भी cyber crime होगा वो डिस्टिक वाइज ही सुलजाया जाएगा कैमरमेन सी के सिंग के साथ मनोज बर्मा, ABP News, डिल्ली ABP News आपको रखे आगे